हेलो दोस्तों, क्लास टेंथ की बोर्ड की इस बेला में आप सभी छात्रों का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है। तो उम्मीद है आप सभी मस्त होंगे और क्लास टेंथ में आ चुके हैं तो आप सभी क्लास टेंथ की तैयारी को लेके चिंतित होंगे। आप किसी चिंता को दूर करने मैं अखिलेश आपके साथ हूं और आपको मैं बताऊंगा कि हम लोग पूरे सेशन में पूरा गणित कैसे कवर करने वाले हैं। तो केवल मैं आपके पाँच मिनट लूँगा, आप केवल मुझे पाँच मिनट दोगे, उस पाँच मिनट के बाद आप चाह के भी इस चैनल को छोड़ के नहीं जा पाओगे, इसकी गारंटी मैं दे रहा हूँ, ठीक है। तो पाँच मिनट आपको पेशेंस के साथ बैठना पड़ेगा। तो सबसे पहले आपके साथ स्क्रीन पर मैंने तीन सवाल डाले हुए हैं, है ना। इन पाँच मिनट में आपको चीज़ क्लियर कर दूंगा कि पिछली क्लासों में आपने क्या पढ़ा है और आपको क्या पढ़ने की रिक्वायरमेंट है, मैं क्या हूँ, कैसे पढ़ाता हूँ, ये आपको चीज़ें क्लियर हो जाएगी। और आप क्या हो ये मुझे पता चलेगा कि आप लोगों में से कितने लोग यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं, अपने दोस्तों को शेयर कर रहे हैं। तो आपका जो आउटपुट है उससे मैं भी आपको आउटपुट दूंगा। तो आज पहली बारी मेरी है, पहले मैं आपको चीज़ें एक्सप्लेन करूंगा, चीज़ें बताऊंगा। अगर आपको समझ आ रही है, अगर आपको मेरी चीज़ें अच्छी लग रही है तो आप चैनल को सब्सक्राइब करना, अपने दोस्तों को भी भेजना, ठीक है। चलिए, तो तीन सवाल आपके सामने। मैं केवल आपसे ये चाहता हूँ कि मुझे इनका आंसर आप दें, इन तीनों का यहाँ पर आंसर आप लिख लें। वीडियो को पॉज करें, फटाफट आंसर लिखें और फिर कंटिन्यू करें। उम्मीद है आपने वीडियो पॉज करके देख लिया होगा। अब देखिए आप लोगों ने क्या किया और मैं कैसे आंसर लिख रहा हूँ। तो मुझे क्या लगता है कि सर इसका जो आंसर है ना वो जो है तीस हजार आना चाहिए। अब आप कहोगे सर आपने रटा हुआ है, बिल्कुल नहीं साहब, मैंने कहा पाँच मिनट दो, पाँच मिनट बाद आप खुद भी आंसर मेरी तरह ही लिख रहे होंगे और इस सवाल का नहीं दूसरे सवालों के भी लिख रहे होंगे, तो पाँच मिनट देना चाहिए आपको, ठीक है। मुझे लगता है कि सर इस वाले सवाल का जो आंसर है वो पैंतीस हजार आना चाहिए, है ना। मुझे देखते ही आंसर आ रहा है, मतलब मैं बिना कैलकुलेशन देखते इसका आंसर बता रहा हूँ कि ये आ रहा है, और आप भी बताओगे पाँच मिनट के अंदर अंदर, ठीक है। मुझे लगता है सर इसका जो आंसर आना चाहिए ना, इसका जो आंसर आना चाहिए वो छह सौ आना चाहिए। भाई आपके मन में एक बड़ा क्वेश्चन क्या आया कि सर ये लग कैसे रहा आपको। तो आइए कहानी को समझते हैं, कहानी को समझते हैं। स्क्रीन पर आपको दूल्हा दिख रहा है, दुल्हन दिख रही है और शादी दिख रही है, शादी हो रही है उनकी, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग क्या कर रहे हैं, मैं ऐसा मानता हूं, है ना, गणित को मैंने क्या किया ना, कुछ चीज़ों को जो बच्चों को ज़्यादा बेहतर क्लियर कर पाऊँ इसलिए मैंने गणित को रियल लाइफ से रिलेट करने की कोशिश की है। तो क्या है रियल लाइफ से मैंने कैसे रिलेट किया है, हाँ मैं आपको यहाँ बता दूं कि इस कहानी के पात्र और घटनाएं काल्पनिक है, इसका किसी भी वास्तविक घटना से कोई भी लेना देना नहीं है, ठीक है। तो ये दुल्हन है और दुल्हन मतलब मैं दो को मानता हूँ, जहां जहां मुझे दो दिखता है मैं कहता हूँ वो दुल्हन है, जहां जहां मुझे पांच दिखता है मैं कहता हूँ वो दुल्हा है, और जहां जहां दो और पांच का गुणा हो रहा होता है मैं कहता हूँ तो ये शादी हो रही है, और जैसे शादी होती है तो सब शून्य हो जाता है, जैसे शादी होती है तो सब शून्य हो जाता है। अब एक चीज क्लियर हो गई सर, दो का मतलब दुल्हन, पांच का मतलब दूल्हा और शादी होना मतलब सब शून्य, बर्बाद, ठीक है। चलिए यहाँ पर दुल्हन एक है, दूल्हा भी एक है, तो शादी भी कितनी होगी, एक। अरे एक दुल्हन एक दूल्हा एक ही शादी होगी ना भाई, ठीक है। तो एक शादी होगी मतलब आंसर में, इसके आंसर में एक जीरो आएगा, और दूल्हा दुल्हन के अलावा दूसरा कोई भी अवेलेबल नहीं है यहाँ पर, दूसरा कोई नहीं है, तो आप एक लिखोगे। कोई होता तो मैं वो लिखता, पर अभी कोई नहीं है, ठीक है। चलिए एक और एग्जाम्पल लेते हैं। सपोज मान लीजिए तीन दुल्हन है और दूल्हे भी तीन है, तो बोलो शादियां कितनी होगी? तो बोले सर तीन शादियां होगी, एक दो और तीन। क्या दूल्हा और दुल्हन के अलावा कोई और है? नहीं है, तो आप यहाँ पर लिख दोगे जीरो, सॉरी एक, तो एक हजार आंसर हो गया। आप चेक करके देख लो, ठीक है। सपोज मान लो दुल्हने तीन है और दूल्हे दो ही हैं। अब थोड़ा पेशेंस, शांति भैया, ठीक है। तीन दुल्हने हैं, दो दूल्हे हैं, दो दूल्हे, तीन दुल्हन, बहुत नाइंसाफी है। होगा क्या सर? दो ही शादी हो पाएगी। दो दूल्हे दो दुल्हनों से शादी करके दो शादी हो गई, मतलब जीरो हो गए। कौन बच गया? एक दुल्हन रह गई कवारी, ये रही। देखो आंसर दो सौ आ गया, आया ना दो सौ, ठीक है, चेक करके देख लो आप लोग। आगे बढ़ता हूं। अगर मान लो मैं दुल्हने दो कर दूं और दूल्हे तीन कर दूं, तो अब क्या होगा सर? दूल्हे तीन हैं, दुल्हने दो ही हैं, तो शादियां दो की होगी। दो दुल्हन दो दुल्हों से शादी करेगी और एक दूल्हा बेचारा रह जाएगा कवारा। इससे पहले दुल्हन कवारी रह गई थी। हाँ या ना? उम्मीद है आप लोगों को कहानी क्लियर हुई होगी। अब जो सवाल आपने अभी किए थे ना, एक बार वापस से मैंने जैसे किया वैसे करके देखो तो ओरली आंसर आ रहे होंगे, है ना। फिर भी कुछ बच्चों को डाउट रह जाएगा तो मैं बताता हूँ। देखो वीडियो पोस्ट करके एक बार करके देख लो, जो मैंने सिखाया उस हिसाब से आंसर आ रहे हैं। अगर नहीं आ रहे हैं तो फिर देखो सर, दुल्हने कितनी है? चार। दूल्हे कितने हैं? चार। चार दुल्हन चार दूल्हे, तो शादियां कितनी होगी? एक दो तीन और चार। और कौन है यहाँ पर? सर एक बाराती है तीन, वो बाराती अपनी जगह बैठा है। आगे आंसर तीस हजार। दुल्हने कितनी यहाँ पर? तीन। दूल्हे कितने हैं? चार। तीन दुल्हन दूल्हे चार, तो शादियां कितनी होगी? तीन। तीन दुल्हनों ने तीन दुल्हों से शादी कर ली, एक दूल्हा यहाँ पर कवारा रहेगा और एक बाराती भी बैठा है बेचारा सात। तो सात पंजे पैंतीस, सात पना पैंतीस, सात पंजे पैंतीस, पैंतीस हजार। एक पांच था एक सात था, मल्टीप्लाई करके लिख दिया। दुल्हने तीन दूल्हे दो, शादियां कितनी होगी? दो। दो दुल्हों ने दो दुल्हन से शादी कर ली, एक दुल्हन बच गई और एक बाराती बच गया तीन, तो तीन दुआ छः, तो आंसर आ गया छः सौ। उम्मीद है आपको कहानी क्लियर हुई होगी और चाहोगे ना तब भी अब ये भूल नहीं पाओगे, आपको ये चीज़ें आएगी। यकीन मानिए नाइन्थ में कई बार आपने अभाज्य गुणनखंड किए होंगे और अभाज्य गुणनखंड में कई बार ऐसा भी होगा कि आपको इसका मल्टीप्लाई करके लिखना रहा होगा और आपने वहाँ पर बहुत टाइम लिया होगा और बहुत बार गलत भी किया होगा। अब देखो यहाँ पर क्या फ़ायदा हुआ आपको, यहाँ पर सबसे बड़ा फायदा क्या हुआ ना, आपको काम कम करना पड़ा, जल्दी आंसर आ रहा है, कुछ कैलकुलेशन किया ही नहीं तो गलती भी नहीं होगी भाई। आप जब काम करोगे ना, गलती तब होती है, काम ही नहीं कर रहे हैं तो गलती कहाँ से होगी भाई। आपने बहुत सिंपलेस्ट वे में चीज़ों को लिया है तो अब गलती होने के चांसेस कम हो गए, आंसर जल्दी देने के चांसेस ज़्यादा हो गए। ठीक है, यहाँ तक तो मैंने आपसे जैसे कमिटमेंट किया था कि मैं पाँच मिनट के अंदर अंदर आपको ये कह दूँ, बता दूंगा कि मैं कैसे चीज़ों को आपको पूरे साल डिलीवर करने वाला हूँ। मतलब आप टॉपर हो या कमज़ोर बच्चे हो, मैटर ही नहीं करता। आप स्टार्टिंग से अगर मेरे साथ जुड़े हो, मेरा हर एक वीडियो बिना स्किप किए, बिना आगे बढ़ाए व्यवस्थित तरीके से देख रहे हो, आप मेरे हर एक वीडियो में पेन कॉपी लेके मैथ्स का नोट्स लेके नोट्स बना रहे हो, तो यकीन मानिए आपके सौ में से सौ नंबर लाने से आपको कोई नहीं रोक पाएगा। ठीक है, तो चलिए, ये तो मैंने दिया अपना इंट्रोडक्शन। अब मैं आपको बता दूं कि आज हम लोग अपनी पहली क्लास शुरू कर रहे हैं, तो फटाफट नोट्स उठा लो मैथ्स का, और जो मैं यहाँ लिख रहा हूँ बिल्कुल पक्का नोट्स बना लो। आप पक्का नोट्स समझते हो ना, ठीक है। तो पहला अध्याय शुरू कर रहे हैं। सबसे पहले अध्याय का नाम है हमारा वास्तविक संख्याएं, अंग्रेजी में रियल नंबर्स इसको कहते हैं। एक अच्छी बात होगी, मैं इंग्लिश में भी कभी ऐसे चीज़ों को बोलते रहूंगा, तो इन फ्यूचर में आप जब गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करोगे तो वहाँ आपको दिक्कत नहीं होगी, वहाँ आप चीज़ों को इंग्लिश में भी समझ पाओगे, रियल नंबर्स। तो वास्तविक संख्या है, वास्तविक मतलब रियल। तो पहला अध्याय जो आपका है वास्तविक संख्या है। इस अध्याय में साल भर मैं आपको कैसे पढ़ाने वाला हूँ, साल भर, इस अध्याय में नहीं, साल भर मैं आपको जो भी चीज़ें बताऊंगा बहुत ही सरल भाषा में और बहुत ही सरल तरीकों से। इससे सरल तरीका आपको कहीं मिलेगा ही नहीं, संभव ही नहीं है। ठीक है, सारी चीज़ें बिल्कुल छान छान के आपको मिलेगी। ठीक है, अध्याय के खत्म होने पर अध्याय के जितने भी I am P प्रश्न है वो सब आपको मैं यहाँ करवाऊंगा। दो हज़ार चौबीस पच्चीस मतलब ये जो साल आने वाला है, इसमें जो परीक्षा दिन आती नई वाली, उसके सारे सवाल मैं आपको कवर करवाऊंगा। आप परीक्षा दिन लो या मत लो, सारे क्वेश्चंस मैं यहाँ कवर आपको करवाऊंगा। पिछले पांच साल के प्रश्न पत्र हल करेंगे, पिछले पांच साल के जितने भी प्रश्न पत्र हैं एम पी बोर्ड के, सारे के सारे प्रश्नों को मैं हल करवाऊंगा। यकीन मानिए आपको सौ में से सौ मिलेंगे। ठीक है, बट कमिटमेंट मैंने किया है तो आपका कमिटमेंट भी होना चाहिए कि सर आपका हर एक वीडियो हम व्यवस्थित तरीके से देखेंगे, नोट्स बनाएंगे और जितना मैं यहाँ से आपको गाइडेंस कर रहा हूँ वो सारी आप चीज़ें फॉलो करोगे। चलिए, तो ये चीज़ हम कवर कर चुके हैं। उम्मीद है आपको दो और पाँच की कहानी समझ में आई होगी, और दो और पाँच की कहानी और भी बाकी है, पर फिलहाल हम लोग टॉपिक पर चलते हैं और जहां इसकी रिक्वायरमेंट रहेगी वहां हम इसको आगे और कंटिन्यू करेंगे। अब ये खत्म नहीं हुई दो पाँच की कहानी, पर एक ब्रीफ नॉलेज मैंने आपको दिया। शुरू करते हैं। इस अध्याय में हम लोग ये चीज़ें डिस्कस करने वाले हैं। प्राकृत संख्याएं क्या होती हैं, पूर्ण संख्याएं, पूर्णांक, सम संख्याएं, विषम संख्याएं, भाज्य अभाज्य संख्याएं, सह अभाज्य संख्याएं, परिमेय और अपरिमेय संख्याएं, ये क्या होती है, ये सारी चीज़ें समझेंगे ना। इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट जो इस चैप्टर में रहेगी, जो आपको बेहतर तरीके से आनी चाहिए, ठीक है, ये एक तो ये संख्याएं, ये आपको बहुत अच्छे से आनी चाहिए, जहाँ स्टार लगे ये आपको बहुत अच्छे से क्लियर होना चाहिए। परिमेय अपरिमेय नाइन्थ में भी होता है, फिर भी आपको क्लियर होना चाहिए, फ्यूचर में आपके लिए काम की चीज़ें। ये आपको बेसिकली ऑलरेडी बहुत सारे बच्चों को पता है, जिनको नहीं पता मैं पढ़ाऊंगा, ये भी बहुत सारे बच्चों को पता हो सकता है, बट यहाँ इन चीज़ों को मैं कुछ अलग तरीके से बता रहा हूँ और वही अलग तरीका यूनिक तरीका होगा जो आपको फ्यूचर में बेनिफिट देगा। ठीक है, तो चलिए टाइम खराब ना करते शुरू करते हैं अपनी कहानी को, आज की बेला को। सबसे पहले मैंने लिखे हैं यहाँ पर कुछ नंबर, है ना। तो जो नंबर आपको स्क्रीन पर दिख रहे हैं प्यारे बच्चों, क्या दिख रहे हैं आपको? आपको दिख रहे हैं यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच छः सात नौ दस ग्यारह, चले जा रहा चले जा रहा चले जा रहा, ये गिनती जा रही है। कोई ये नहीं कहेगा कि पाँच ही तक है, ये जा रही है, बट बोर्ड खत्म हो गया, अब उधर नहीं है तो मैं दीवार पर नहीं लिखूंगा। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि एक से लेके अनंत तक की संख्याएं जो होती है, एक दो तीन। आप अगर रात में आप अभी अगर मैं पढ़ा जैसे नाइट हो रही है तो आप अगर बाहर निकलोगे नाइट में तो ऊपर देखोगे तो बहुत सारे तारे दिखेंगे, उन तारों को गिनो तो कैसे गिनोगे? एक दो तीन चार। अब ऐसा नहीं होगा कि कोई तारा बहुत ज़्यादा चमक रहा है तो आप उसको डेढ़ गिन लो, या कोई बहुत कम चमक रहा है तो आप उसको आधा गिनो। चाहे वो ज़्यादा चमक रहा हो चाहे वो कम चमक रहा हो, आप पूरा ही गिनोगे। मतलब हमेशा काउंटिंग नंबर ही लोगे, गिनती। तो एक दो तीन चार मतलब एक दो तीन चार, डेढ़ दो, सवा दो, पौने दो, ढाई, टू पॉइंट फाइव, इन सब की बात अभी मैं कर ही नहीं रहा हूँ, मैं आगे इनके बारे में डिस्कस करूंगा। अभी जो नंबर आपके सामने स्क्रीन पर है मैं केवल उनकी बात कर रहा हूँ। तो गिनने वाली संख्याएं क्या बोल सकते हैं? गिनने वाली संख्याएं ही प्राकृत संख्या होती है। तो मैंने यहाँ पर लिखा सर यही होती है प्राकृत संख्या। साथ में नोट करेंगे मुन्ना, प्राकृत संख्याएं। कोई पूछ ले आपसे कि सबसे छोटी प्राकृत संख्या क्या है, तो आप कहोगे सर एक है। अब अगर इन प्राकृत संख्याओं वाली टोकरी में, मान लो ये एक टोकरी है और इस टोकरी में मैंने जीरो को भी उठा के फेंक दिया, अब जीरो भी है, तो ये जीरो और ये प्राकृत संख्या सारी की सारी मिलके, ये जीरो और ये प्राकृत संख्या सारी मिलके ये कहलाएंगी पूर्ण संख्याएं। क्या कहलाएगी? पूर्ण संख्याएं, पूर्ण संख्याएं। ये प्राकृत संख्या है और ये ऋणात्मक प्राकृत संख्या है, इधर भी प्राकृत संख्या है, पर ये कौन सी प्राकृत संख्या है? ऋणात्मक, ऋण वाली, ऋणात्मक प्राकृत संख्याएं, ऋणात्मक प्राकृत संख्याएं। सबसे छोटी पूर्ण संख्या, पूर्ण संख्या कहां से शुरू होती है? जीरो से। जीरो, एक, दो, तीन, ये सब पूर्ण संख्या है। तो सबसे छोटी पूर्ण संख्या जीरो है, पर सबसे छोटी प्राकृत संख्या एक है। ठीक है, और ये सारे प्राकृत संख्याएं, ऋणात्मक प्राकृत संख्या और जीरो, ये सब के सब मिलके कहलाते हैं पूर्णांक। ये सब के सब मिलके कहलाते हैं पूर्णांक। पूर्ण संख्या अलग है, पूर्णांक अलग है। पूर्णांक में सब आ गए, पूर्ण संख्याओं में जीरो से स्टार्ट होती है। क्लियर? तो तीन डेफिनेशन ये क्लियर। मैं इनका इंग्लिश बता दूं आपको, तो इसको कहते हैं इंटीजर। क्या बोलते हैं इसको इंग्लिश में? इंटीजर। और इसको डिफाइन करते हैं साहब जेड से, जेड से डिफाइन करते हैं। मैथ्स की बुक में, गणित की बुक में आप कहीं भी देखोगे तो इंटीजर को डिफाइन जेड से किया है। और जेड से क्यों किया है इस बात को समझिएगा। जेड का मतलब है जेहलिन। जेहलिन जो है ना वो एक गणितज्ञ थे, है ना। और ये जो इंटीजर्स की बात है, ये इंटीजर्स की खोज उन्होंने की, खोज की है मतलब ये जो इंटीजर्स ये उनके नाम से पेटेंट करवाए गए हैं। उन्होंने कहा कि ये मैंने बताए हैं भाई, ये इंटीजर मैंने बताए, हो सकता है इससे पहले किसी ने बताए हो, पर पेटेंट किसने करवाए? जेहलिन ने। तो जेहलिन ने कहा कि इन नंबरों को रिसर्च मैंने किया है, इसलिए इनका जो नाम हो वो मेरे नाम के लेटर पर होना चाहिए, जेड से, जेहलिन। तो जो पूर्णांक है उसको जेड से डिफाइन करते हैं और जेड का मतलब जेहलिन होता है। आप लोग कहोगे इंटीजर में आई आना चाहिए, तो आई से इंटीजर नहीं होता है, जेड से इंटीजर होता है। ठीक है, भले इंटीजर में आई आ रहा है पर डिफाइन किससे करते हैं उसको? जेड से। जहां जेड लिखा है इसका मतलब इंटीजर है वो। तो आगे मैं लिखूंगा कहीं ना कहीं ऐसा, ठीक है। प्राकृत संख्याओं को, प्राकृत संख्याओं को हिंदी में प्राकृत संख्या कहते हैं, अंग्रेजी में कहते हैं नेचुरल नंबर। अंग्रेजी में क्या कहते हैं इसको? Natural number, natural number. पूर्ण संख्याओं को कहते हैं होल नंबर। नंबर आप लिख लेना, मैंने केवल होल नंबर्स, ठीक है। उम्मीद है तीन चीजें आपको क्लियर हो गई होगी। तो पहली चीज प्राकृत संख्याएं, पूर्ण संख्याएं और पूर्णांक, क्लियर। आगे बात करते हैं सम संख्या और विषम संख्या क्या होती है, ठीक है। सम संख्या और विषम संख्या। तो सम संख्या क्या होती है सर? ऐसी संख्या है जो दो से डिवाइड होती है। सम संख्याएं, सम संख्याओं को अंग्रेजी में कहते हैं इवन नंबर। अंग्रेजी में क्या कहते हैं इनको? इवन नंबर्स, ठीक है, इवन नंबर्स। इवन नंबर्स क्या होते हैं सर? ऐसी संख्याएं, ऐसी संख्याएं जो दो के पहाड़े में आती है, दो के पहाड़े में आती है। अब भैया यार मित्र, दो का पहाड़ा बीस तक नहीं होता है, बाईस भी दो के पहाड़े में आता है, चौबीस भी आता है, छब्बीस भी आता है। आप दो दो जोड़ते चले जाओगे तो वो पहाड़ा ही है। ऐसा नहीं कि सर दो धाम बीस खत्म हो गया, बाईस भी दो के पहाड़े में आता है भैया। ऐसी संख्या जो दो के पहाड़े में आती है वो सब सम संख्या है।
या फिर हम लोग एक परिभाषा और कह सकते हैं, ऐसी संख्याएं जो दो से पूरी तरह डिवाइड होती है, ऐसी संख्याएं जो दो से पूर्णतः विभाजित होती है, ऐसी संख्याएं जो दो से पूर्णतः विभाजित होती है, पूर्णतः विभाजित होती है, अरे लिख होती है। हम्म ठीक है, ये आप लिखेंगे। तो एग्जाम्पल के तौर पर हम क्या लिख सकते हैं, उदाहरण के तौर पर सर दो, चार, छः, आठ, दस एंड सो ऑन, ऐसे ही आगे भी। अब यहाँ पर मैं विषम की परिभाषाएं नहीं लिखूंगा, वो आप खुद लिखेंगे। विषम संख्या क्या होती है ये आप खुद लिखेंगे। विषम संख्याएं अंग्रेजी में कहते हैं, क्या कहते हैं इसको अंग्रेजी में? Odd numbers. Odd numbers कैसे लिखेंगे खुद से, देखो जरा खुद से कैसे लिखेंगे, इस चीज को समझिएगा। ऐसी संख्याएं जो दो से के, दो के पहाड़े में आती है, अगर दो के पहाड़े में आए तो सम, दो के पहाड़े में नहीं आए तो भी सम। तो आप लिख लो ऐसी संख्याएं जो दो के पहाड़े में नहीं आती है, या ऐसी संख्या जो दो से पूर्ण विभाजित नहीं होती है। केवल आपको इन दोनों परिभाषा में नहीं लिखना है। उदाहरण एग्जाम्पल में क्या जाएंगे, उदाहरण में क्या जाएगा सर, यहाँ पर आप उदाहरण लिखोगे और उदाहरण में आप लिखोगे, उदाहरण तीन नहीं आता दो के पहाड़े में, पाँच नहीं आता, सात नहीं आता, नौ नहीं आता, ग्यारह नहीं आता एंड सो ऑन। क्लियर? उम्मीद है आपको ये चीज़ क्लियर हो गई होगी। तो हम लोगों ने सम संख्याएं और विषम संख्याएं समझी। आगे मोस्ट इंपोर्टेंट चीज़ हमारे पास आ रही है, है ना, मैंने पहले लगा दिया, देखो यहाँ पर स्टार लगे हैं इस पर, तो ये स्टार वाली चीज़ें आपको आनी चाहिए। देखो यहाँ पर डबल स्टार लगा है, मैं तीन लगा देता हूँ, मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये। इससे हमारी एक एक्सरसाइज है वन पॉइंट टू गणित में एक दशमलव दो प्रश्नावली है, वो पूरी इस पर डिपेंड करेगी, तो आपको बहुत अच्छे समझना है सहभाज्य संख्या क्या होती है। तो ये तीन चीज़ें बेसिकली हमारे पास मोस्ट इंपॉर्टेंट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो भाज्य को अंग्रेजी में कहते हैं, भाज्य को अंग्रेजी में कहते हैं कंपोजिट, कंपोजिट नंबर, ठीक है। और अभाज्य को कहते हैं प्राइम नंबर, अभाज्य प्राइम नंबर, अभाज्य को कहते हैं प्राइम और भाज्य को कहते हैं कंपोजिट। तो आइए समझते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ कुछ नंबर लिखे, मैंने लिखा दो, मैंने लिखा तीन, मैंने लिखा पाँच, मैंने लिखा सात। बोलो क्या आना चाहिए आगे? नौ। बिल्कुल नहीं आना चाहिए नौ, ग्यारह आएगा, नौ नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा? इतना काफ़ी है, मैं आगे भी चाहूँ तो लिख सकता हूँ, पर इतने में आप समझ जाओगे चीज़ों को, ठीक है। तो ध्यान देना, ध्यान समझना यहाँ पर क्या है। मुझे बताओ दो किससे किससे डिवाइड हो जाएगा? तो एक बच्चे ने कहा सर दो जो है वो एक तो एक से डिवाइड हो जाएगा, दो जो है वो किससे किससे डिवाइड हो जाएगा, एक से और दो से, एक से डिवाइड हो जाएगा और दो से डिवाइड हो जाएगा। दो में एक का भाग भी जाएगा और दो का भी जाएगा। तीन में किसका भाग जाएगा, तीन में जाएगा एक का और तीन का। पांच में किसका जाएगा, एक का भाग जाता है, पांच का भी जाता है। सात में एक का भी जाता है और सात का भी जाता है, ठीक है। ऐसे ग्यारह में किसका भाग जाएगा, ग्यारह में भी एक का भाग जाएगा और ग्यारह का भाग जाएगा। तो ये ऐसे नंबर है ना जिनके दो ही गुणनखंड हैं, है ना, जो केवल किससे डिवाइड होते हैं, एक से और खुद से। देखो ये दो एक से डिवाइड हो रहा है खुद से हो रहा है, तीन एक से डिवाइड हो रहा है खुद से हो रहा है, पांच एक से डिवाइड हो रहा है खुद से हो रहा है, सात एक से डिवाइड हो रहा है खुद से हो रहा है, ग्यारह एक से डिवाइड हो रहा है खुद से हो रहा है। मतलब मैं परिभाषा लिख सकता हूं अभाज्य संख्याओं की कि ऐसी संख्याएं, ऐसी संख्या, इसको नोट करेंगे आप लोग, ऐसी संख्याएं, ऐसी संख्याएं जो केवल जो केवल एक से व स्वयं से विभाजित होती है, स्वयं से विभाजित होती है, ठीक है। ऐसी संख्याएं जो केवल एक से और स्वयं से विभाजित होती है। कुछ बुक्स में ये परिभाषा अलग भी लिखी हो सकती है। अलग कैसे, देखो जरा, मैंने यहाँ पर और करके एक और परिभाषा लिख दी है ना। जैसे दो किससे डिवाइड होता है, एक से और दो से, तीन किससे डिवाइड होता है, एक से तीन। मतलब कोई नंबर जिनसे जिनसे भी डिवाइड होता है, कोई नंबर जिनसे जिनसे डिवाइड होता है वो गुणनखंड कहलाते हैं। मतलब इस दो के ये गुणनखंड है, इस तीन के ये गुणनखंड है, इस पांच के ये गुणनखंड है, इस सात के ये गुणनखंड है। और गुणनखंड बहुत इंपॉर्टेंट है, हमारा क्लास टेन में पहला चैप्टर गुणनखंड पर ही डिपेंड है पूरा, तो गुणनखंड आपको बहुत अच्छे से आना चाहिए, ठीक है। तो गुणनखंड क्या होते हैं सर, किसी नंबर को कौन कौन डिवाइड कर सकता है, जो जो डिवाइड कर सकता है वो सब गुणनखंड है उस नंबर के, ठीक है। तो दो के गुणनखंड कौन है, एक और दो, तीन के गुणनखंड एक और तीन, पांच के गुणनखंड एक और पांच, इनके अलावा कोई इसको उड़ा नहीं सकता। तो हम लोग ये भी कह सकते हैं कि सर ऐसी संख्या है जिसके केवल और केवल केवल और केवल दो ही गुणनखंड होते हैं। तो हम लोग लिख सकते हैं ऐसी संख्याएं, ऐसी संख्याएं जिसके केवल जिसके केवल दो ही गुणनखंड होते हैं, दो ही गुणनखंड होते हैं। और वो गुणनखंड कौन से होते हैं, दो ही गुणनखंड होते हैं, कौन से, कौन से गुणनखंड होते हैं? एक तो एक और एक वो खुद। अब यहाँ पर मैं फिर से एक इमेजिनरी कहानी बनाऊंगा, जैसे दूल्हा दुल्हन वाली कहानी थी। एक मतलब भगवान, एक जो है वो भगवान है, वो किसी को भी उड़ा सकता है। देखो एक सबको उड़ा देता है, एक का भाग सब में जाता है, वो भगवान है। तो एक किसी को भी उड़ा सकता है, है ना। इसको हम यूनिवर्सल कहते हैं। एक को हम लोग यूनिवर्सल कहते हैं। एक जो है ना वो यूनिवर्सल है। क्या है वो? यूनिवर्सल। यूनिवर्सल इंग्लिश में कहते हैं। अगर मैं सिंपल भाषा में बोलना चाहूँ, सरल भाषा में, तो भगवान बोल सकते हो आप उसको। एक भगवान है, किसी को भी उड़ा सकता है, ठीक है। अब मेरी बात ध्यान समझना। सर आपने यहाँ पर एक बात लिखी कि ऐसी संख्या है जिसके केवल जिसके केवल दो ही गुणनखंड होते हों। तो यहाँ से बेटा आपके मन में खुद ही एक सवाल आना था, क्या कि सर आपने कहा कि केवल दो ही गुणनखंड हो तो वो अभाज्य, तो फिर दो से ज्यादा हो तो क्या और दो से कम हो तो क्या? दो सवाल बने। तो पहले दो से ज्यादा वाले की बात करते हैं। देखो एक तो क्लियर हो गई बात, दो ही गुणनखंड मतलब अभाज्य, दो से ज्यादा हो तो तो दो से ज्यादा किन नंबरों के होते हैं? तो मैं यहां पर कुछ नंबर लिख रहा हूं, जैसे मैंने लिखा चार, ठीक है, मैंने लिखा छः, मैंने लिखा आठ, ठीक है, मैंने लिखा नौ, मैंने लिखा दस, मैंने लिखा बारह, ठीक है, और भी मैं लिख सकता हूँ। तो ये वो नंबर हैं जिसके देखो कितने गुणनखंड है। एक में किसका भाग जाता है? एक में एक का, चार में एक का, दो का और चार का। देखो चार के कितने गुणनखंड हो गए? तीन। चार एक से भी डिवाइड हो रहा है, खुद से भी हो रहा है, और कोई और है जो उसको उड़ा रहा है। कहने का मतलब यहाँ मैं ऐसे कह सकता हूँ कि ये जो नंबर है ये तुम जैसे नंबर है। तुम जैसे मतलब तुम छात्र को कोई हरा नहीं सकता, तुम्हें हराने वाला केवल एक ही है, वो भगवान है, और दूसरे तुम खुद, दूसरे तुम खुद हो, तुम्हें हराने वाला कोई नहीं है। बट हमें हराने वाले बहुत सारे हैं। इस बात को समझना, मैं समझाने की कोशिश करूंगा। फिर मैं वही कहूंगा, इस कहानी के पात्र एवं घटनाएं काल्पनिक हैं। इस कहानी के पात्र एवं घटनाएं काल्पनिक है, इसका किसी भी वास्तविक घटना से कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। तो ये नंबर तुम जैसे हैं और ये नंबर हम जैसे हैं। तुमको केवल कौन हरा सकता है? एक तो भगवान और एक तुम खुद, एक तो भगवान और एक तुम खुद। बट हमको हराने वाले कौन कौन है? सर भगवान हमको भी हरा सकता है, हमको भगवान हरा सकता है, हमको हम खुद भी हरा सकते हैं, हम खुद हार मान ले, बट कोई और भी है जो हमें हरा सकती है, ठीक है। हम मैरिड लोग हैं, शादीशुदा लोग हैं, हमें हराने वाले बहुत लोग हैं, ठीक है। बट तुम्हें हराने वाला अभी कोई नहीं है, शादी से पहले पहले तुम्हें कोई नहीं हरा सकता भाई। चलो तो यहां पर देखते हैं, एक, भगवान हरा सकता है इसको, दूसरा दो, तीसरा तीन और छः। आपको ये मत कहना कि इसकी दो दो पत्नियां हैं, भाई उसका बच्चा भी हो सकता है, परिवार का मेंबर है, ठीक है। तो एक भगवान है, एक वो खुद है और दो दूसरे भी हैं। दूसरे का मतलब दो दो बीवियां नहीं होती भाई, ऐसे कुछ भी गलत मत सोचा करो यार। आठ, आठ किससे डिवाइड होगा? एक से, दो से, चार से और आठ से। देखो इसके कितने गुणनखंड है? तीन। इसके कितने हैं? चार। इसके कितने हैं? चार। मतलब दो से तो ज्यादा ही है ना, दो ही गुणनखंड होना चाहिए, दो ही, ना दो से कम ना दो से ज्यादा, तो अभाज्य। दो से ज्यादा तीन है, चार है, पांच है, पचास है, मैटर नहीं करता। नौ के कितने गुणनखंड है? एक, तीन, नौ, तीन गुणनखंड है। दस के एक का भाग जाएगा, दो का जाएगा, पांच का जाएगा और दस का जाएगा। बारह में किसका भाग जाएगा? एक, दो, तीन, चार, छः। देखो बारह के बहुत सारे गुणनखंड हैं, कितने? एक, दो, तीन, छः गुणनखंड हैं। तो हम लोग यहाँ पर, अब फिर ये परिभाषा मैं नहीं लिखूंगा, आप खुद लिखो। ऐसी संख्या है, ऐसी संख्या है जो केवल एक व स्वयं से विभाजित होती है उसको आप बोलते हो अभाज्य। ऐसी संख्या है जो एक स्वयं के अलावा भी किसी से डिवाइड होती है। ऐसी संख्या है जो एक और स्वयं के अलावा भी किसी से डिवाइड होती है। ऐसी संख्या जो एक और स्वयं के अलावा भी किसी से डिवाइड होती है। ऐसी संख्या है जो एक और स्वयं के अलावा भी किसी से डिवाइड होती है, उनको हम बोलते हैं भाज्य संख्याएं। या आप ऐसे कह सकते हो ऐसी संख्या है जिसके केवल दो ही गुणनखंड होते हो वो अभाज्य, और दो से ज्यादा गुणनखंड, देखो ज्यादा मतलब तीन, चार, चार, तीन, चार, बारह, कितने हैं? छह, तो दो से ज्यादा गुणनखंड होते हो तो हम क्या बोलेंगे? भाज्य। आगे बात समझ में? चलो, तो भाज्य और अभाज्य आपको क्लियर हुई होगी कहानी। अब आपके एक मन में एक डाउट है, क्या डाउट है उस चीज को समझने की कोशिश करना। ये परिभाषा आप खुद लिख सकते हो यहाँ पर, है ना, मैं नहीं लिख रहा हूँ। तो यहाँ पर मैं स्टार लगा रहा हूँ और इस चीज को मैं अलग तरीके से लिख रहा हूँ, ठीक है। यहां पर ध्यान देंगे भैया आप लोग। हाँ, एक क्या है? एक भगवान है साहब। अब आप बोलोगे कि सर एक भाज्य है कि अभाज्य है, एक भाज्य है कि अभाज्य है? तो यहां पर ध्यान समझना, भाज्य एक गांव है, अभाज्य एक गांव है। भाज्य वाले गांव में एक कंडीशन है कि भाज्य वाले गांव में वही लोग रह सकते हैं, भाज्य वाले गांव में वही लोग रह सकते हैं जिनके जिनके भाज्य वाले गांव में वही लोग रह सकते हैं जिनके दो से ज़्यादा बच्चे हैं, तीन बच्चे हैं, चार बच्चे हैं, इसके चार बच्चे हैं, इसके तीन बच्चे हैं, इसके चार बच्चे हैं, इसके छह बच्चे हैं। तो भाज्य वाले गांव में ऐसे नंबर रह सकते हैं जिनके दो से ज़्यादा बच्चे मतलब गुणनखंड हैं, ठीक है। अभाज्य वाले गांव में क्या कंडीशन लगा दिया? अभाज्य वाले गांव के लोग कहते हैं कि यहाँ वही लोग रहेंगे केवल जिनके दो ही बच्चे होना, दो से ज़्यादा वाला भी नहीं आएगा, दो से कम वाला भी नहीं आएगा। अब ये एक जो है ना, बताओ एक में किसका भाग जाता है? तो एक में केवल एक का ही भाग जाता है, मतलब इसका एक ही बच्चा और वो खुद ही है, भगवान ही है। तो ये एक इस गांव में जा सकता है क्या? नहीं, क्योंकि इस गांव वालों की कंडीशन क्या है कि दो से ज्यादा बच्चे होना। ये यहां जा सकता है क्या? नहीं, क्योंकि इस गांव वालों की क्या कंडीशन है कि दो ही बच्चे होना। तो ये ना तो भाज्य है ना ही अभाज्य। तो आप कहोगे एक ना भाज्य और ना ही अभाज्य। तो बेटा एक बात और क्लियर कर दूं, ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है कि एक क्या है। तो एक ना तो भाज्य ना ही अभाज्य है ना। पिछले साल दो हज़ार तेईस में पटवारी भर्ती एग्जाम हुई थी, तो पटवारी की परीक्षा में पटवारी की परीक्षा में ये सवाल पूछा गया था कि एक क्या है। चार उत्तर दिए थे नीचे, भाज्य, अभाज्य, ना तो भाज्य ना ही अभाज्य, इनमें से कोई नहीं। तो तीसरा ऑप्शन सही था, ना तो वो भाज्य ना ही अभाज्य है। ठीक है, तो इसको क्या कहते हैं? तो बेटा इसका नाम होता है यवज संख्या। इस एक को हम लोग बोलते हैं यवज। क्या बोलते हैं इसको? इसको बोलते हैं हम यवज संख्या। इसको हम लोग बोलते हैं यवज संख्या, याद रखें आप इसको, ठीक है, यवज संख्या। ऐसा एक जीरो भी होता है सर, जीरो भी जीरो भी इसमें इंक्लूड कर सकते हो। जीरो भी ना तो भाज्य है ना ही अभाज्य है, ना भाज्य ना अभाज्य। नोट्स बनाना बेटा है ना अच्छे से, अगर आपने नोट्स नहीं बनाया तो आपको आगे तकलीफ देगी चीजें। ये वीडियो यूट्यूब से कभी भी हट सकता है, इसलिए नोट्स बना लेना, कभी भी हट सकता है ये वीडियो, इस बात का ध्यान रखना। ऐसा नहीं कि आपको पूरा मिलेगा एंड तक, हो सकता रहे, हो सकता नहीं, हो सकता ये एप्लीकेशन पे रहे। तो आप एक बार देखो और अच्छे से देखो, तीन बार देखने की जरूरत नहीं है, एक ही बार ईमानदारी से मेहनत करो, सब आएगा। उम्मीद है ये कहानी क्लियर होगी। भाज्य मतलब जिसके दो से ज़्यादा बच्चे हो, अभाज्य मतलब जिसके दो ही बच्चे हो। एक और जीरो ना तो भाज्य आता है ना ही तो अभाज्य, क्योंकि उसके ना तो दो बच्चे हैं ना दो से ज़्यादा है। दो से ज़्यादा बच्चे हों तो भाज्य, दो से कम बच्चे हों मतलब सॉरी दो ही बच्चे हों तो अभाज्य। क्लियर कहानी यहाँ तक। सह अभाज्य क्या होता है? तो सह अभाज्य क्या होता है? सह अभाज्य कोई एक संख्या नहीं होती, यह संख्या दो संख्याओं का का जोड़ा होता है। एक बात, पहली चीज कि यह दो संख्याओं का क्या होता है? जोड़ा होता है। किन दो संख्याओं का जोड़ा होता है? तो दोनों संख्याओं में दोनों संख्याओं में उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं होना चाहिए। उभयनिष्ठ का मतलब होता है कॉमन, समझाता हूं बेटा। दोनों संख्याओं में उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं होना चाहिए, गुणनखंड नहीं होना चाहिए। दोनों संख्याओं में उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं होना चाहिए। उभयनिष्ठ गुणनखंड का क्या मतलब है देखिएगा जरा। जैसे मैंने दो नंबर लिखे, मैंने लिखा पंद्रह और मैंने लिखा बाईस।
तो क्या ये दोनों संख्याएं सह अभाज्य है? देखो अभाज्य को मत देखना है यहाँ पर, अभाज्य का मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि प्राइम नंबर लें, कोई भी दो नंबर हो सकते हैं, चाहे वो भाज्य हो चाहे अभाज्य हो। देखो ये भी भाज्य है, ये नंबर भाज्य है और ये भी भाज्य है, ये भी भाज्य है, ये भी भाज्य है। भाज्य का मतलब ये नंबर खुद से भी डिवाइड होते हैं, एक से भी और दूसरों से भी होते हैं। ये हम जैसे नंबर हैं, तुम जैसे नहीं है। तुम जैसे नंबर कैसे होते हैं? जिसको केवल एक हरा सकता है, कौन? भगवान, और एक वो खुद। तो ये भाज्य संख्या है, है ये भाज्य, पर यहाँ भाज्य कंफ्यूज मत होना आप लोग, ये भाज्य। सह अभाज्य का क्या मतलब होता है? सह अभाज्य एक दूसरे से डिवाइड नहीं होना चाहिए, एक दूसरे से डिवाइड नहीं होना चाहिए। आप देखो तो आप ये देखो कि क्या दुनिया में कोई ऐसा नंबर है, क्या दुनिया में कोई ऐसा नंबर है एक के अलावा, भाई एक तो भगवान है यार, उसको छोड़ दो, क्या दुनिया में कोई ऐसा नंबर है एक के अलावा जो इसको भी डिवाइड कर दे, इसको भी डिवाइड कर दे? पंद्रह को कौन कौन डिवाइड करता है? आप देखेंगे कि पंद्रह को कौन कौन डिवाइड करता है। पंद्रह डिवाइड होता है एक से, एक को छोड़ दो, ठीक है। पंद्रह डिवाइड होता है किससे? तीन से, पाँच से और पंद्रह से। बाईस किससे डिवाइड होता है? तो बाईस डिवाइड होता है दो से, ग्यारह से और बाईस से। तो देखो इसके ये गुणनखंड है और इसके ये, इन दोनों में कोई कॉमन गुणनखंड है क्या? कोई कॉमन है क्या? देखो यहाँ तीन है तो यहाँ नहीं है, यहाँ पाँच है तो यहाँ नहीं है, यहाँ पंद्रह है तो यहाँ नहीं है, यहाँ दो है तो यहाँ नहीं है, यहाँ ग्यारह है तो यहाँ नहीं है, यहाँ बाईस है तो यहाँ नहीं है, मतलब कॉमन गुणनखंड नहीं है। इसका सबसे अच्छा तरीका क्या है ना चेक करने का, इसको आप ऐसे लिख लो, ऐसे लिख लो, ये पंद्रह और नीचे लिख लो बाईस। अब आप देखो क्या ये कट रहे हैं किसी से, क्या ये कट रहे हैं? अगर नहीं कट रहे हैं, किसी से नहीं कट रहे हैं, मतलब ये दोनों संख्या क्या है, यह सह अभाज्य है। क्या है ये? सह अभाज्य। ऐसे चेक करो आप। अगर आपको चेक करना है कि ये सहअभाज्य है या नहीं तो आप ऐसे करो। जैसे फिर से मैं दो नंबर लिख दूं, मैंने लिखा सात और मैंने लिखा नौ, तो आप क्या करोगे, ये सहअभाज्य है या नहीं है, तो आप सात बटे नौ लिख लो। क्या ये कट रही है और सरल रूप में और आ रही है? नहीं, ये सरल रूप ऑलरेडी है, तो इसका मतलब ये दोनों क्या है, सह अभाज्य है। क्या है ये? सह अभाज्य। दूसरा एग्जाम्पल हो गया ये, ये पहला एग्जाम्पल हो गया। अगर मैं तीसरे एग्जाम्पल की बात करूं तो मैंने यहाँ पर लिख दिया पंद्रह और यहाँ पर मैं लिख दिया चौबीस। आप बताओ जरा, तो सर मैंने लिखा पंद्रह और मैंने लिखा चौबीस, देखो ये डिवाइड हो रहा है, किससे डिवाइड हो रहा है? तीन से। तो तीन से ये भी कटा और तीन से ये भी कटा, कितनी बार कटा? तीना पंजे पंद्रह, एक मिनट, हाँ भैया ठीक है, तीना पंजे पंद्रह, तीन अट्ठे चौबीस। तो ये नंबर डिवाइड हुए, ये कटा, तो ये जो दोनों नंबर हैं, ये जो दोनों नंबर हैं चौबीस और ये ये सहभाज्य नहीं है, सह अभाज्य नहीं है। क्यों? क्योंकि ये डिवाइड हो रहे हैं। दुनिया में एक ऐसा नंबर है कौन? तीन, जो इसको भी उड़ा देगा और इसको भी, इसलिए सहभाज्य नहीं है। हाँ, बट ये दोनों सहभाज्य हैं, पाँच और आठ, क्योंकि अब ये डिवाइड नहीं हो रहे हैं, तो पाँच और आठ सहभाज्य हैं, पाँच और आठ सहभाज्य हैं, पंद्रह और चौबीस नहीं है। क्या इतनी बात क्लियर हुई? सहभाज्य का मतलब क्या हुआ? कोई भी दो संख्या, कोई भी दो संख्याएं हो सकती है, बस उन दोनों ने किसी से डिवाइड नहीं होना चाहिए, चाहे वो संख्या भाज्य हो चाहे अभाज्य हो। देखो ये अभाज्य है और ये भाज्य है, ये अभाज्य और ये भाज्य है, पर दोनों में कुछ भी कॉमन नहीं, कट नहीं रही है, इसलिए सहभाज्य। सह अभाज्य को इंग्लिश में कहते हैं को प्राइम, सहअभाज्य को इंग्लिश में कहते हैं co prime numbers, co prime numbers. उम्मीद है आपको ये समझ में आया होगा। नोट करो अच्छे से और एक बार रिवाइज मारो, ठीक है। ऐसी संख्या है जिसमें कुछ भी कॉमन नहीं हो, मतलब दुनिया में कोई नंबर ना हो जो दोनों को काट दे, है ना। देखो ये पाँच से कटता है पर ये नहीं कट रहा है ना, ये दो से कटता है पर ये नहीं कट रहा है, मतलब दुनिया में कोई ऐसा नंबर नहीं जो दोनों को काट दे, इसको भी और इसको भी। इसको काट रहा है तो इसको नहीं काट पा रहा है, इसको काट रहा है तो इसको नहीं काट पा रहा है। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो आज की क्लास का सबसे लास्ट टॉपिक, तो इतनी देर आप बने, अब थोड़ी देर और सही, भागने की कोई ज़रूरत है नहीं। बहुत अच्छी चीज़ें, इंपॉर्टेंट चीज़ें बची हमारी। यहाँ पर हम लोग है ना, अभी तक मैंने जब बात की थी तो मैंने आपसे कहा था कि मैं पूरे पूरे नंबरों की बात कर रहा हूँ। अब मैं पूरे पूरे नंबरों की बात नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। देखो आधे दूधे दशमलव वाले बटे वाले, इन नंबरों का क्या, तो इन नंबरों का क्या देखिएगा, परिमेय संख्याएं मतलब होता है रेशनल नंबर, इनको बोलते हैं रेशनल, और इनको बोलते हैं इर्रेशनल, इंग्लिश में बोलते हैं इर्रेशनल। इसको डिफाइन करते हैं बेटा क्यू डैश से, और इसको डिफाइन करते हैं क्यू से, ठीक है। अब परिमेय संख्या क्या होती है? जैसे बटे वाली संख्या है पाँच बटा दो है ना, सात बटे नौ, ऐसी सारी बटे वाली संख्या है। पहली चीज परिमेय संख्याएं, कुछ मत सोचो, सब परिमेय संख्या, ऐसी जो भी बटे में लिखी है। दूसरा, अगर बटे में नहीं है वो दशमलव में है, ठीक है। या एक चीज और देख लेते हैं, नंबर लिखा है, जैसे गिनती लिखी कुछ भी, पच्चीस लिख दिया, अरे भैया पच्चीस, तीस, माइनस पचास, ये सब ये सब भी क्या है, ये भी परिमेय है, ठीक है, ये भी परिमेय है। परिमेय की परिभाषा आप लोगों ने पढ़ी होगी, है ना, क्लास नाइन। ऐसी संख्या जिनको हम बटे में लिख सकते हैं। देखो ये पहले से ही बटे में है और इनको बटे में लिखना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। बटे में एक लगा दो, हो गया, बटे में पच्चीस बटा एक पच्चीस ही होता है, तीस बटा एक तीस ही होता है, पचास बटा एक पचास ही होता है। तो ये इनको बटे में हम लिख सकते हैं, इनको भी बटे में लिख सकते हैं, ये तो ऑलरेडी बटे में लिखी है, इनको हम चाहे तो बटे में लिख सकते हैं। तीसरी चीज तीसरी चीज क्या है कि अगर मैं ऐसे लिखूं टू पॉइंट फाइव, है ना, तो टू पॉइंट फाइव का मतलब क्या होता है, ढाई, और ढाई का मतलब क्या होता है, पाँच बटा दो, पाँच का आधा। तो देखो मैंने इसको भी बटे में लिख दिया। तो ऐसी संख्या है जिसको हम बटे में लिख सकते हैं। तो दशमलव के बाद जो खत्म हो जाए, जैसे टू पॉइंट फाइव हो गया, थ्री पॉइंट टू एट हो गया, सेवन पॉइंट नाइन थ्री टू हो गया, ये सब नंबर देखो तो ये नंबरों में क्या है ना, ऐसे नंबर जो होते हैं ये सब रेशनल है, परिमेय संख्या है। क्यों? क्योंकि मैं चाहूँ तो इसको बटे में लिख सकता हूँ। दशमलव हटाएंगे, बटे में क्या लगाएंगे, जीरो। यहाँ पर दो अंक है तो बटे में दो जीरो, यहाँ तीन है तो बटे में तीन जीरो, कुल मिला के वो बटे में आ जाएगी, बटे में आ जाएगी। उसके बाद चौथा जो चीज है वो ऐसा है zero point three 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 और ये चले जा रहा है। इसका मतलब होता है जीरो पॉइंट थ्री पर बार और इसका मतलब होता है तीन बटे नौ। ये मैं अगली क्लास में आपको कभी क्लियर करूंगा। क्लास नाइन में हालांकि ये चीज़ थी कि आप बार वाले नंबरों को बटे में कैसे लिखते हो। क्लास नाइन्थ में ये चीज़ आपके पास थी कि आप बार वाले नंबरों को बटे में कैसे लिखते हो, तो मैंने डायरेक्टली लिख दिया। अब डायरेक्ट कैसे लिखते हैं आंसर, ये मैं आपको अगली क्लास में पक्का बताऊंगा कि मैंने डायरेक्टली अच्छा इसको आप सॉल्व करके देखो, तीन बटा नौ को और सॉल्व करो तो ये एक बटा तीन आएगा, एक बटा तीन को आप हल करोगे तो ऐसे ही उत्तर आएगा। एक में तीन का जब भाग दोगे ना तो दशमलव के बाद तीन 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 आते ही जाएगा आते ही जाएगा, खत्म ही नहीं होगा। ये है ना, दशमलव के बाद जो तीन है ये आते ही जाएगा। पर इसको भी हम बटे में लिख सकते हैं। तो दशमलव के बाद जो नंबर, ध्यान देना, दशमलव के बाद अगर कोई नंबर खत्म हो जाता है, जैसे दशमलव के बाद पाँच आया खत्म हो गया, दशमलव के बाद दो आठ आया खत्म हो गया, दशमलव के बाद नौ तीन दो आया खत्म हो गया, तो इसको हम बोलते हैं <clears throat> terminating. English में बता देता हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, टर्मिनेटिंग बोलते हैं इसको। क्या बोलते हैं? टर्मिनेटिंग, या हिंदी में लिख देते हैं शांत, इसको बोलते हैं शांत दशमलव, टर्मिनेटिंग दशमलव। क्या बोलते हैं? शांत दशमलव, लिख लेना आप लोग। इसको क्या बोलते हैं इसको, ये दशमलव के बाद खत्म ही नहीं हो रहा है, तो ये है अशांत, खत्म नहीं होना मतलब अशांत, अशांत बट अशांत है पर क्या हो रहा है, रिपीट हो रहा है, तीन तीन रिपीट, पुनरावृत्ति हो रही है, अशांत और पुनरावृत्ति। तो यहाँ पर पुनरावृत्ति हो रही है, तो ये अशांत है और पुनरावृत्ति है, ठीक है, अशांत पुनरावृत्ति दशमलव।
तो कुल मिला के कहानी क्या समझ कि मैक्सिमम नंबर जो होते हैं वो सब परिमेय होते हैं। अब कौन परिमेय नहीं होता है, अपरिमेय में कौन आ जाएगा? तो सर ऐसे नंबर ऐसे नंबर जो दशमलव के बाद खत्म नहीं होते, तीन आठ नौ सात पाँच चले जा रहा है चले जा रहा है चले जा रहा है। तो देखो यहाँ पर क्या है सर, दशमलव के बाद ये भी खत्म नहीं हो रहा है, दशमलव के बाद ये भी खत्म नहीं हो रहा है, पर दोनों में फर्क क्या है कि यहाँ पर पुनरावृत्ति हो रही है, यहाँ पर क्या हो रही है पुनरावृत्ति, और यहाँ पर पुनरावृत्ति नहीं हो रही, यहाँ पर नंबर बदल बदल के आ रहा है। तो ये जो नंबर है इसको हम बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं अशांत, मतलब दशमलव के बाद खत्म नहीं हो रहा है, ठीक है, और पुनरावृत्ति नहीं हो रही है, तो नॉन टर्मिनेटिंग, पुनरावृत्ति नहीं हो रही है, लिख दो पुनरावृत्ति नहीं हो रही है, पुनरावृत्ति नहीं। तो ऐसे नंबर होते हैं, ठीक है। तो ऐसे नंबर जो दशमलव के बाद खत्म भी नहीं होते और बदल बदल के आते हैं, उनको हम बोलते हैं अपरिमेय संख्या। अब आप ये सोचोगे कि सर एक बात तो क्लियर हो गई कि सर इसको हल करने पर ऐसा आएगा, ठीक है, ढाई को हल करने पर, पांच बटे दो को सॉल्व करने पर ये आएगा, पांच बटे दो को हल करेंगे तो ये आएगा, एक बटे तीन को हल करने दिया, तो ये कहाँ से आया, ये किसको सॉल्व करने पे आया? तो बेटा ये जो आया है, ये जो आया है ये रूट वाले नंबरों को सॉल्व करने पर आया। रूट वाले नंबर, रूट के अंदर अगर कोई नंबर है उसको जब हल करोगे तो ऐसा आएगा, अगर वो परफेक्ट स्क्वायर नहीं है तो, जैसे कि रूट टू का जो वैल्यू होता है वो क्या होता है, रूट टू का वैल्यू होता है एक दशमलव चार एक चार तीन दो नौ आठ ऐसा कुछ। तो ये एग्जैक्ट वैल्यू नहीं है, मुझे नहीं पता एग्जैक्ट वैल्यू क्या है, पर ये नंबर आपको ऐसे दिखते चले जाएगा, है ना, ऐसे खत्म ही नहीं होगा, चले जाएगा। तो दशमलव के बाद ये नंबर चले जा रहा है, तो इसको हम मतलब हम ये भी कह सकते हैं कि ऐसे नंबर जो रूट से बाहर नहीं आना चाहते और तुमने जबरन निकाला तो दशमलव के बाद ऐसा आएगा, उसको बोलते हैं अपरिमेय संख्याएं। जैसे रूट तीन हो गया, एक दशमलव सात तीन दो और ऐसे आते ही जाता है नंबर बदल बदल के। तो ये आते कहाँ से, ये अशांत नंबर जो बदल बदल के आ रहे हैं ये कहाँ से आते हैं, अशांत और बदल बदल के आने वाले कहाँ से आते हैं सर, ये आते हैं रूट से। तो कहने का मतलब ये है कि सर ऐसे नंबर जो दशमलव के बाद खत्म नहीं होते हैं और बदल बदल के आते हैं वो अपरिमेय है, या फिर ऐसे नंबर जो रूट से बाहर नहीं आना चाहते हैं वो अपरिमेय होते हैं। तो रूट से बाहर आना कौन चाहते हैं सर, रूट चार। रूट चार को हम लिख सकते हैं दो गुणा दो जोड़ा बन के बाहर, तो आंसर आ गया दो। तो रूट चार बाहर आ जाता है, तो ये रूट चार परिमेय है क्योंकि वो बाहर आ रहा है, और रूट के बाहर जो नहीं आए उसको हम बोलते हैं अपरिमेय। इतनी बात क्लियर हुई। एक मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल है, पाई जो होता है ना, पाई अपरिमेय होता है, इसको नोट करना।
पाई होता है अपरिमेय, बाईस बटे सात होता है परिमेय। अब आप कहोगे सर कि बाईस बटे सात तो पाई का वैल्यू है, तो मैं आपको कह दूं कि बाईस बटे सात पाई का वैल्यू नहीं है, पाई का लगभग वैल्यू है। बाईस बटे सात जो है वो पाई का वैल्यू नहीं है, ठीक है। बाईस बटे सात पाई का वैल्यू नहीं है, बाईस बटे सात पाई का लगभग वैल्यू है। पाई का जो एग्जैक्ट वैल्यू है वो है तीन दशमलव एक चार तीन सात नौ आठ, ऐसे कुछ है। अब मैं एक बात फिर रिपीट कर दूं, ये वैल्यू पाई का नहीं है, मुझे याद भी नहीं है, मैं सिर्फ ये दिखाना चाह रहा हूं कि ऐसा कुछ है, है ना। यहां तक का सही है, पाई का वैल्यू तीन दशमलव एक चार होता है, ठीक, इसके आगे के नंबर मुझे याद नहीं है, पर क्या समझ में आया कि पाई का जो वैल्यू है ना वो ऐसा होता है, इसीलिए ये अपरिमेय है। और हम जो सवालों में यूज करते हैं बाईस बटे सात, वो पाई का एग्जैक्ट वैल्यू नहीं है, वो पाई का केवल इतना सा वैल्यू है। और अगर ये इतना सा है तो ये वाली बात आ गई आपकी, दशमलव के बाद खत्म मान लिया आपने, तो दशमलव के बाद आप इसको इतना ही लेते हो, इसलिए आप उसको खत्म मान लेते हो, शांत मान लेते हो। और शांत जो होता है वो अपरिमेय सॉरी परिमेय होता है, अशांत जो होता है और बदल बदल के आता है वो परिमेय अपरिमेय होता है। फाइनली मैं क्लियर करता हूं एक बार फिर से सर, ऐसी संख्या जिनको हम बटे में लिख सकते हैं, किनको बटे में लिख सकते हैं, ये तो ऑलरेडी बटे में है, इनको मैं लिख सकता हूँ। दशमलव के बाद जो खत्म हो जाती है, दशमलव हटा के बटे में जीरो लगा के लिख सकते हैं। दशमलव के बाद जो नंबर रिपीट होते हैं, एक जैसा नंबर बार बार आता है, उसको भी मैं बटे में लिख सकता हूँ। कैसे लिखते हैं अगर आपको नहीं आता तो मैं आगे सिखाऊंगा, फिलहाल मैंने एक को लिख के बताया आपको ऐसे लिखते हैं, तो ये भी बटे में लिख सकते हैं। तो ये वो सारे नंबर हैं जिनको हम बटे में लिख सकते हैं। तो नंबर्स ऐसी संख्या है जिनको हम p बटे क्यू में लिख सकते हैं, ऐसी संख्याएं जिनको हम p बटे क्यू में लिख सकते हैं वो होती है परिमेय। और ऐसी संख्या है जिनको हम p बटे क्यू में नहीं लिख सकते हैं, इसको अगर मैं बटे में लिखूंगा तो दशमलव हटा के एक लगाऊंगा, जीरो कितने लगाऊंगा, ये तो चले ही जा रहा है, तो मैं जीरो लगा ही नहीं पाऊंगा, इसका मतलब मैं इसको बटे में नहीं लिख सकता। और इसको रूट दो को मैं बटे में कैसे लिखूंगा सर, रूट दो बटे एक। पर यहाँ पर एक और कहानी है कि बटे में जब आप लिखोगे ना p बटे क्यू में, तो ये ऊपर वाला नंबर और ये नीचे दोनों ही इंटीजर होने चाहिए, मतलब जेड होना चाहिए, पूरे पूरे होना चाहिए, पूरे पूरे इंटीजर, पूर्णांक पूर्णांक पूरा पूरा होना चाहिए। पूर्णांक शुरू में बताया था मैंने, पूर्णांक ये देखो ये होना चाहिए, इनमें से कुछ होना चाहिए वहां, ठीक है। P और Q का वैल्यू क्या होना चाहिए, इनमें से कुछ होना चाहिए, P और Q का वैल्यू पूरा पूरा। तो ये देखो आप यहाँ पर, क्या ये पूरा पूरा है, नहीं है, है ना। तो रूट वाली वैल्यूज और ये वाली जो होती है वो अपरिमेय होती है। यहाँ तक मैंने कहानी को आपको क्लियर किया, क्लियर बात यहाँ तक। तो परिमेय की परिभाषा क्या लिखोगे, परिमेय की परिभाषा क्या लिखोगे सर, ऐसी संख्याएं, ऐसी संख्याएं जिन्हें हम जिन्हें हम P बटे Q के रूप में लिख सकते हैं, के रूप में लिख सकते हैं।
परिमेय संख्या कहलाती है। परिमेय मतलब क्यू कहलाती है। बट यहां पर ध्यान देने वाली बात क्या है, यहां इंपॉर्टेंट चीज क्या है देखिएगा, यहां पर, यहां P बटे Q, यहां P and Q belongs to Z। अब मेरी बात ध्यान समझ, मैंने कहा था मैं इसका यूज करूंगा। जैसे मैं लिखूं, मेरा नाम अखिलेश है और मैं एक छोटे से गांव से बिलोंग करता हूं, धनगांव से। तो Akhilesh sir belongs to, Akhilesh sir belong to Sana, to belong लिख देता हूं, बिलोंग टू धनगांव। इस बात को समझना मेरी, Akhilesh sir belong to Dhangaon, belongs to, belongs लिख लो, बिलोंग्स टू धनगांव। मैं कहाँ से बिलोंग करता हूँ? धनगांव से। आप भी अपने गांव से बिलोंग करते हो, आपका जो भी गांव है आप वहां से बिलोंग करते हो। तो ये नंबरों भी, ये नंबर कहाँ से हैं सर? ये नंबर बिलोंग करते हैं कहाँ से? इंटीजर से, पूर्णांक से। जेड का मतलब क्या हुआ? पूर्णांक से। पूरे पूरे नंबर होना चाहिए, ऊपर वाला नंबर और नीचे वाला, ये पूरा पूरा होना चाहिए, आधा दूधा दशमलव में रूट में नहीं होना चाहिए। पी भी और क्यू भी, ऊपर भी और नीचे भी, ठीक है। तो इस बिलोंग्स, इसका मतलब, इसका सिंबल मैथमेटिकली, गणित गणित में इसका जो सिंबल होता है वो ये होता है। तो मैं कह सकता हूं कि Akhilesh sir belongs to Dhangaon. आ रही बात समझ में? Akhilesh sir belong to Dhangaon. तो पहली चीज कि सर पी बटे क्यू तो ठीक है, ये बात समझ में आ गई, पर ये इंपॉर्टेंट चीज जो आपको ध्यान रखनी, पहली और दूसरी। दूसरी चीज क्या है कि ऊपर वाला नंबर और नीचे वाला नंबर, दोनों के दोनों ही नंबर, दोनों के दोनों ही नंबर पूर्णांक होने चाहिए, पूरे पूरे होना चाहिए। दूसरा, क्यू जीरो नहीं होना चाहिए, बटे में जीरो नहीं आना चाहिए, बटे में जीरो नहीं आना चाहिए, बटे में शून्य नहीं होना नहीं होना चाहिए। अगर हुआ तो क्या, तो फिर वो परिमेय नहीं होगा। बोले सर हुआ तो तो परिमेय नहीं होगा। क्यों नहीं होगा जरा ये भी देखो, बटे में शून्य क्यों नहीं होना चाहिए, बटे में शून्य क्यों नहीं होना चाहिए? तो मुझे एक बात बताओ कि अगर मैंने लिखा पंद्रह बटे तीन, बताओ इसका आंसर क्या आएगा? पंद्रह को तीन से भाग दो, आंसर क्या आएगा? तो सर पंद्रह को तीन से भाग दिया तो तीन से कितनी बार कटा? पांच बार। तो पंद्रह बटे तीन अगर काटेंगे तो आंसर आएगा पांच। कितने बच्चे एग्री हैं कि आंसर सही है? और ये सही है तो कैसे पता करोगे कि सही है? तो चेक कैसे करेंगे हम लोग, चेक कैसे करेंगे कि हमारा आंसर सही है? तो चेक करेंगे हम ऐसे कि पंद्रह बटे तीन ये आंसर अगर हमारा सही है तो कैसे पता करेंगे पांच सही है? तो आप क्या करो, इस तीन का गुणा करो इसमें और आंसर गुणा करने पर देखो क्या ये पंद्रह आ रहा है।
बिल्कुल आ रहा है, पाँच या पंद्रह आ रहा है, मतलब ये हमने सही किया है। ये तरीका हो गया। जैसे मान लो मैंने एक एग्जाम्पल और ले लिया, मैंने ले लिया अट्ठारह बटे छः, काटोगे आंसर कितना आएगा तीन। क्या ये सही है? तो कैसे चेक करोगे? इनका गुणा करने पर ये आना चाहिए, आ रहा है मतलब सही है। अब मुझे एक बात बताओ, अगर किसी नंबर के बटे में जीरो आ गया तो बोलो उत्तर क्या होगा? किसी बच्चे ने बोला सर मेरा उत्तर जीरो आएगा, क्या ये सही है? जरा चेक करो। सही कैसे पता करोगे? इन दोनों का गुणा करने पर ये आना चाहिए, जीरो का गुणा जीरो में करने पर पंद्रह आ रहा है क्या? नहीं आ रहा, मतलब ये गलत है भाई। फिर किसी बच्चे ने बोला सर ठीक है, हो सकता है इसका आंसर पंद्रह है, सर अब बताओ ये सही है क्या? तो इनका गुणा करके देखो क्या ये पंद्रह आ रहा है? तो जीरो का गुणा पंद्रह में करने पर, पंद्रह गुणा जीरो करने पर, पंद्रह गुणा जीरो करने पर जीरो आ रहा है। पंद्रह का गुणा जीरो में करेंगे या जीरो का गुणा पंद्रह में करेंगे तो जीरो ही आएगा, पंद्रह नहीं आ रहा, मतलब ये भी गलत है। इसका मतलब ये हुआ कि किसी भी नंबर के बट्टे में अगर जीरो आता है ना तो उसका उत्तर ही नहीं आता, उत्तर आता नहीं। और जब उत्तर नहीं आता है तो हम लोग उसको कहते हैं अपरिभाषित। क्या बोलते हैं? अपरिभाषित। और जब कोई नंबर अपरिभाषित है, अपरिभाषित मतलब हमें पता ही नहीं है वो है क्या, तो हम कैसे बताएंगे वो परिमेय अपरिमेय, ठीक है ना। तो इसीलिए इसीलिए यहाँ पर लिखते हैं कि बटे में जीरो नहीं आना चाहिए। क्यों नहीं आना चाहिए? अगर कोई पूछ ले तो क्या बताओगे? सर बटे में अगर जीरो आया तो ये कहानी कहाँ गई भाई, ये वाली। अगर बटे में जीरो आता है तो सर किसी नंबर के बटे में जीरो आएगा तो वो हल ही नहीं होगा, उसका उत्तर ही नहीं आएगा। और जब उसका उत्तर नहीं आएगा इसका मतलब उसकी कोई परिभाषा ही नहीं है, और जिसकी कोई परिभाषा नहीं वो नंबर ही नहीं है, और वो अगर नंबर नहीं है तो फिर वो कैसे बताएंगे कि वो परिमेय या अपरिमेय। तो यहाँ पर दो बातों का ध्यान रखना है, ऐसी संख्या है जिनको हम बटे में लिख पाए, और बटे में लिखने के बाद ये चेक करें कि ऊपर वाला नंबर और नीचे वाला नंबर दोनों ही पूरे पूरे होना चाहिए, मतलब इंटीजर पूर्णांक होने चाहिए। पूर्णांक मतलब पूरे पूरे, है ना, मैं पूर्णांक को हमेशा पूरा पूरा ही बोलूंगा। तो दोनों ही नंबर पूरे पूरे होना चाहिए अपने आप में, बटे में नहीं होना चाहिए, दशमलव में नहीं होना चाहिए, रूट में नहीं होना चाहिए, पूरे पूरे नंबर होना चाहिए यहाँ पर। और यहाँ नीचे बटे में जीरो नहीं आना चाहिए, कुछ और कुछ भी चलेगा पर जीरो नहीं आना चाहिए। क्लियर बात? तो ऐसा हो तो परिमेय, अदरवाइज अपरिमेय। उम्मीद है यहाँ तक की कहानी आपको क्लियर हुई होगी। तो आज की क्लास में हमने अध्याय एक का जो बेसिक था वो सब पढ़ लिया। अगली क्लास में सीधे सीधे हम पहुंच जाएंगे प्रश्न उत्तर पर, क्वेश्चंस पर। क्वेश्चन सॉल्व करेंगे अगली क्लास में हम। क्वेश्चंस क्या है, तो यहाँ पर एक और सवाल है, ये मैं आपको कल करवाऊंगा, ठीक है, पर ये आप खुद भी कर सकते हो। जीरो के लिए जिम्मेदार कौन? सर आपने पहले ही समझा था शुरू में कहानी जीरो की, क्या समझा था कि जीरो कब आता है? जीरो सर तब आता है जब दो और पांच होता है, दूल्हा और दुल्हन होते हैं तब उत्तर में जीरो आता है। तो यहाँ पर भी वही कह रहा है कि चार की घात एन, एन की जगह कोई ऐसा नंबर लिखो जिससे कि उत्तर में जीरो आ जाए, तो ऐसा हो सकता है क्या? तो ये आप खुद एक बार ट्राई करें, क्योंकि मैं आपको कहानी बता चुका हूं। यहाँ पर कौन सी कहानी लगेगी, दूल्हा और दुल्हन वाली कहानी। दूल्हा और दुल्हन वाली जो कहानी मैंने बताई थी उसका यूज होगा इस सवाल में। और यह आपकी बुक में एक्सरसाइज वन पॉइंट वन में एक सवाल है, ये वाला शायद सिक्स की पावर एन वाला चौथा सवाल है, चौथा या पांचवा है, आप चेक करना, ठीक है। तो वहां पर एक सवाल है, पर मैंने यहाँ पर तीन लिए ताकि आपको चीजें समझ आए। तो ये हम अगली क्लास में पढ़ेंगे। तो सेकंड जो लेक्चर हमारा होगा उसमें हम exercise one point one cover कर रहे होंगे, प्लस वहां पर एक और चीजें फैक्टर्स वाली वो भी कवर कर रहे होंगे। तो ये पूरा अध्याय लगभग चार वीडियो में आपका खत्म हो जाएगा, लगभग चार में, और चार वीडियो में बहुत अच्छे से, मतलब कोई भी चीज छूटेगी नहीं आपकी, हर एक चीज कवर हो जाएगी, ठीक है। तो उम्मीद है आपको आज की कहानी बहुत अच्छी समझ में आई होगी, और आप लोग ये वीडियो प्लस इस चैनल को अपने दोस्तों को शेयर करवाओगे, सब्सक्राइब करवाओगे, जितने भी क्लास टेंथ के छात्र हैं या नाइन्थ के भी छात्र हैं, ये नाइन्थ वालों के लिए भी इंपॉर्टेंट था, तो उनको भी आप सब्सक्राइब करवाओ, अगले साल उनके भी काम में आ जाएगा। तो मैं कंप्लीट कोर्स आपको करवाऊंगा, मैं अपना हंड्रेड परसेंट दूंगा, और आप लोगों से मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग भी अपना हंड्रेड परसेंट दोगे मुझे, अपने सभी क्लास के छात्रों को इस वीडियो को, इस चैनल को शेयर करवाओगे और सब्सक्राइब करवाओगे, पर्सनली लेवल पर खुद से करवाओगे, ठीक है। तो I hope आपको क्लास अच्छी लगी होगी। इसी के साथ विदाई लेते हैं, कल फिर एक अगले वीडियो में हम आपसे मिलेंगे। Thank you, bye bye.